जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। जैसे कि हम लोग carriage repair workshop Mancheswar east coast railway का JE departmental question paper solve कर रहे थे, जो कि आप लोग का 25 फरवरी 2022 को कंडक्ट हुआ था। इसमें हम लोग 55 क्वेश्चन तक सॉल्व कर लिए थे। आज 56 नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करने का कोशिश करते हैं। तो चलिए आप लोग भी वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को बढ़िया से देखें, लास्ट तक देखें, ताकि आप लोग बढ़िया से समझ पाएंगे। तो जैसे कि 56 नंबर क्वेश्चन में आप लोग देख रहे हैं, in service brake application the reduction in BP pressure is. जब भी सर्विस एप्लीकेशन करेंगे तो बीपी प्रेशर कितना रिडक्शन होगा, कितना ड्रॉप होगा, जो कि सर्विस ब्रेक एप्लीकेशन के द्वारा आप लोग का 0.8 से 1 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर इतना प्रेशर, बीपी प्रेशर ड्रॉप होगा। तो इसके बारे में भी थोड़ा डाटा देख लीजिए। जैसे कि आप लोग मिनिमम एप्लीकेशन, मिनिमम आप लोग का जो एप्लीकेशन होता है ये आप लोग का 0.5 से 0.8 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी हिसाब से आप लोग का सर्विस एप्लीकेशन जो होगा, सर्विस एप्लीकेशन ये आप लोग का 0.8 से 1 KG per centimetre square. Full service application, full service application इसमें आप लोग 1 केजी से 1.5 केजी बीपी प्रेशर ड्रॉप कीजिए। इसी हिसाब से इमरजेंसी एप्लीकेशन में जो भी बीपी प्रेशर रिडक्शन होगा, ड्रॉप होगा, एबव 1.5 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये सब डाटा को आप लोग याद रखिए, ये भी आप लोग का क्वेश्चन में आ रहा है। Thickness of hard packing piece recommended when average tread diameter of the two wheel sets in an ICF bogie is eight one eight one nine M M, अठारह सौ उन्नीस एम एम व्हील डाया हो जाने पर आप लोग जो बफर हाइट एडजस्टमेंट के लिए पैकिंग पीस यूज करते हैं, तो इसका आप लोग का कितना साइज का, कितना थिकनेस का पैकिंग पीस यूज करेंगे, तो ये हो जाएगा आप लोग का 48 एम एम का पैकिंग पीस यूज करेंगे। तो इसमें भी डाटा आप लोग थोड़ा देख सकते हैं कि व्हील डायमीटर आप लोग का कितना होने पर कौन सा साइज का आप लोग, अ, packing piece, hard packing piece use करेंगे बफर हाइट एडजस्टमेंट के लिए। तो आप लोग का wheel diameter 889 to eighty eight sixty four इसी बीच में आप लोग का व्हील डाया है, तो 13 एम एम का पैकिंग पीस यूज कीजिए। 863 टू 840 एम एम का बीच में अगर आप लोग का डायमीटर है, 26 एम एम का पैकिंग पीस यूज होगा। 839 से एट ट्वेंटी एम एम, यही आप लोग का बीच में व्हील डाया होने से इसमें थर्टी एट एम एम का आप लोग का पैकिंग पीस यूज कीजिए और आप लोग का व्हील डायमीटर आठ सौ उन्नीस एम एम हो गया तो यही कंडीशन में आप लोग फोर्टी एट एम एम का पैकिंग पीस यूज कीजिए। इसी हिसाब से आप लोग का आईसीएफ कोच में जो बफर हाइट एडजस्टमेंट के लिए आप लोग का पैकिंग पीस यूज होता है, तेरह, छब्बीस, अड़तीस, अड़तालीस, ये चार प्रकार का ही पैकिंग पीस यूज होता है, इसको याद रखिए। Full form of PCV, PCV का फुल फॉर्म होता है पैसेंजर कोचिंग व्हीकल पीसीबी, और ओसीबी हो गया अदर कोचिंग व्हीकल। दो प्रकार का आप लोग का यहीं पर जैसे कि एग्जाम में आता है पीसीबी पैसेंजर कोचिंग व्हीकल, तो आप लोग 58 का बी के साथ चलिए। इसी हिसाब से ओसीबी अगर होने से ये हो जाएगा other coaching vehicle. Full form of DRS with respect to coach, तो डीआरएस का फुल फॉर्म यहीं पर पूछा है, पूर्ण रूप पूछा है, ऑप्शन में चलते हैं। तो यहीं पर आप लोग देखिए ऑप्शन में ये हो जाएगा डेफिशिएंसी इन रोलिंग स्टॉक। तो ऐसा आप लोग का ऑप्शन देखिए कहाँ पर है, ऑप्शन ए में है। तो जब भी आप लोग कोचिंग मेंटेनेंस करते हैं, एक राउंड ट्रिप के बाद आप लोग का रेक का जो मेंटेनेंस होता है, वन ट्रिप के बाद, वन राउंड ट्रिप के बाद जो भी मेंटेनेंस होगा तो उसमें आप लोग का डीआरएस कार्ड बनता है। तो जैसे कि कुछ भी आप लोग का डेफिशिएंसी है, उसमें कमी है, कुछ आप लोग का थेफ्ट हुआ है, चोरी हुआ है, तो ये आप लोग का सी एन डब्ल्यू सुपरवाइजर और आरपीएफ आप लोग का स्टाफ मिलके, आरपीएफ आप लोग का स्टाफ मिलके इसको प्रिपेयर करते हैं, दोनों का सिग्नेचर रहता है। जो भी डैमेज डेफिशिएंसी जो भी कमी है उसको इंटैक्ट करके फिर आप लोग का गाड़ी को, आपका रैक को, ट्रेन को छोड़ा जाता है। तो ये भी याद रखिए। Maximum stroke length in a bogie mounted air brake cylinder अपन आईसीएफ कोच, तो यहीं पर आप लोग का मैक्सिमम स्ट्रोक पूछ रहे हैं, जो कि आईसीएफ कोच में bogie mounted brake cylinder use होता है, इसका आप लोग का मैक्सिमम स्ट्रोक पूछा है। तो इसका आप लोग का जो सिलेंडर का जो आप लोग का पिस्टन का मैक्सिमम स्ट्रोक यहीं पर कितना होगा, तो यहीं पर आप लोग क्वेश्चन में देखिए, ऑप्शन में देखिए, तो यहीं पर आप लोग का जो मैक्सिमम आप लोग का जो स्ट्रोक होता है ये कितना होता है, आप लोग ऑप्शन में इसको बता सकते हैं। उसको देखिए आप लोग ऑप्शन डी के साथ चलिए, जो कि मैक्सिमम आप लोग का 95 एम एम होता है। और आप लोग का जो रेगुलर तौर पर आप लोग का नॉर्मल जो पिस्टन स्ट्रोक रहेगा ये आप लोग का 32 एम एम होगा, ये भी याद रखिए। मैक्सिमम आप लोग का 95 एम एम और आप लोग का जो नॉर्मल जो आप लोग का पिस्टन स्ट्रोक रखना है ये 32 एम एम है। तो यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है तो आप लोग ऑप्शन डी के साथ चलिए। Full form of B S S hanger, B S S hanger देखिए आप लोग का सेकेंडरी सस्पेंशन में बोलेस्टर के पास आप लोग का बी एस एस हैंगर रहेगा, जिसका कि पूर्ण रूप हो जाएगा बोलेस्टर स्प्रिंग सस्पेंशन हैंगर होता है। ऑप्शन आप लोग बी के साथ चलिए 61 का। तो आप लोग यहीं पर आप लोग के लिए क्वेश्चन है कि टोटल आप लोग का एक आईसीएफ कोच में total BSS hanger in one ICF coach ये कितने होगा, ये आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताएँ, ये आप लोग के लिए क्वेश्चन है। Drawing code of A zero three with respect to spring of an ICF coach is for, ये देखिए ड्राइंग कोड पूछ रहा है A zero three with respect to spring अपन आईसीएफ कोच। आईसीएफ कोच में जो स्प्रिंग यूज होता है उसमें जो कोड ड्राइंग कोड रहेगा ए जीरो थ्री, इसका आप लोग का मतलब क्या है, यहीं पर क्वेश्चन है। तो जैसे कि इसके बारे में भी थोड़ा डाटा आप लोग देख सकते हैं। तो ये देखिए नया टाइप का जो भी क्वेश्चन आप लोग को मिल रहा है इसको बढ़िया से आप लोग याद रखिए, जो कि इसका आप लोग का जो कोड हो जाएगा यहीं पर ये आप लोग का जो जीरो थ्री है ये क्या कोड हो जाएगा, ये हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन ए के साथ चलिए all AC axle box spring का ये कोड होता है, all AC axle box spring का ये कोड होता है। तो इसके बारे में भी आप लोग डाटा देख सकते हैं कि जैसे कि आप लोग का पहले एक्सेल बॉक्स स्प्रिंग के लिए देख लेते हैं, तो आप लोग का all non AC axle box spring में देखेंगे जो कि आप लोग का ऑप्शन बी में है। तो इसका आप लोग का जो ड्राइंग कोड होगा ये होगा ए जीरो वन, इसको बढ़िया से याद कीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। और आप लोग का एक्सेल बॉक्स स्प्रिंग जो होगा ऑल एसी कोच का जो एक्सेल बॉक्स स्प्रिंग का इसका ड्राइंग कोड जो होगा ए जीरो थ्री। इसी हिसाब से आप लोग का ऑल नॉन एसी में चलिए बोलेस्टर स्प्रिंग के लिए ऑप्शन जो सी में है इसका कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बी जीरो वन। इसी हिसाब से ऑल एसी बोलेस्टर स्प्रिंग के लिए देखिए, ऑल एसी बोलेस्टर स्प्रिंग के लिए ये हो जाएगा आप लोग का बी जीरो थ्री। ये चारों डाटा आप लोग याद रखिए।
ICF spring belonging to B spring group are coloured code. यहीं पर देखिए पूछ रहा है कि आईसीएफ कोच में जो स्प्रिंग का कलरिंग होता है तो बी ग्रुप आप लोग का कॉयल स्प्रिंग के लिए यहीं पर क्या कलर होगा, यही आप लोग का क्वेश्चन है। जैसे कि हम लोग जानते हैं ए बी और सी ग्रुप कॉयल स्प्रिंग रहता है, जिसको कि हम लोग इसका जो कोडिंग होता है ये होता है वाई बी जी। तो ए ग्रुप के लिए आप लोग का येलो हो गया, उसी हिसाब से बी ग्रुप कॉयल स्प्रिंग के लिए ऑक्सफोर्ड ब्लू या सिंपली ब्लू कलर बोल सकते हैं, और सी ग्रुप के लिए आप लोग का ये हो गया ग्रीन कलर हो गया। तो इसको याद रखने का आप लोग का तरीका है A B C Y B G, A B C Y B G. तो यहीं पर बी ग्रुप के लिए पूछा है तो यहीं पर हो जाएगा ऑक्सफोर्ड ब्लू और ब्लू कलर हो जाएगा बी ग्रुप कॉयल स्प्रिंग के लिए। What is the full form of ICF coach? ICF coach देखिए इंटीग्रल कोच फैक्ट्री। तो यहीं पर देखिए आप लोग का कहाँ पर ऑप्शन है देखिए, तो ऑप्शन में देखिए यहीं पर है नहीं, तो ये हो जाएगा आप लोग का इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, जो कि आप लोग का आईसीएफ बोला जाता है, ICF Perambur Chennai. The approve brand of dashpot oil are the following. देखिए यहीं पर डैशपॉट में जो ऑयल आप लोग का यूज होता है उसका ब्रांड सब दिया है, जैसे कि सर्वोलिन hundred, O F I O C, ये भी हो जाएगा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का सर्वोलिन हंड्रेड है, ये भी ब्रांड है। यंट्रोल, यंट्रोल है हंड्रेड, ये भी आप लोग का Hindustan petroleum corporation H P C का ब्रांड है। उसी हिसाब से भारत यूनिवल, ये, ये भी देखिए आप लोग का, अ, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन, ये आप लोग का बी में जो यंट्रोल है हंड्रेड, ये हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन, और भारत यूनिवल जो है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन का है। तो ऑल ऑफ this हो जाएगा, सभी प्रकार का ये आप लोग का जो ब्रांड है ये डैशपॉट ऑयल में यूज होता है, all of this. Brake pipe throughout the length of a train is charge with the compressed air. तो ब्रेक पाइप कितना प्रेशर में चार्ज होता है, यहीं पर यही क्वेश्चन है। तो ऑप्शन में देखते हैं, तो बीपी के लिए आप लोग सिंपल जानते हैं फाइव के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर एफ पी होता तो आप लोग का फीड पाइप होता तो सिक्स के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर।
New wheel diameter of ICF solid wheel, ये देखिए नया कंडीशन में आईसीएफ व्हील का डायमीटर पूछा है जो कि ऑप्शन में नहीं है, नॉन ऑफ this हो जाएगा। तो नया कंडीशन में आप लोग का 915 एम एम और आप लोग का जो कंडमनिंग होता है ये आप लोग का 825 एम एम। दोनों डाटा याद रखिए। हालांकि आप लोग का गुड्स का, वंदे भारत का, बीएलसी का, सभी प्रकार का आप लोग का लोकोमोटिव का, ये सब का मेमो ट्रेन का आप लोग को डायमीटर जैसे भी याद रखना है। इसके, अ, रिलेटेड एक वीडियो भी है, इसको आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Prescribed R A value of a surface finish of journal person in micro, microns. ये देखिए यहीं पर पू-, पूछा है कि प्रिस्क्राइब्ड वैल्यू आप लोग का सरफेस फिनिश, जर्नल का जो सरफेस फिनिश है ये कितना माइक्रन है, ये है आप लोग का सरफेस फिनिश का आप लोग का यूनिट है। तो इसमें आप लोग जर्नल जो पर्सन है वो पर्सन का आप लोग का सरफेस फिनिश ये कितना है, यहीं पर यही क्वेश्चन है। तो जैसे कि सरफेस फिनिश के लिए आप लोग देख सकते हैं जर्नल का ये हो जाएगा 0.8 हो जाएगा, 0.8 माइक्रन हो जाएगा। ये है आप लोग का जर्नल के लिए 0.8 ये माइक्रन है इसका यूनिट सरफेस फिनिश। उसी हिसाब से आप लोग का व्हील सीट के लिए है, ये भी जानना जरूरी है। वन पॉइंट जो सिक्स है, ये देखिए ऑप्शन बी में 1.6 है, ये व्हील सीट एरिया के लिए है। व्हील सीट एरिया का सरफेस फिनिश 1.6 माइक्रन। इसी हिसाब से मिडिल पर्सन जो रहता है, मिडिल पर्सन का आप लोग का हो जाएगा, मिडिल पर्सन बीच वाला पर्सन ये हो जाएगा 3.2 माइक्रन्स। ये तीनों डाटा आप लोग याद रखिए। C schedule painting हमारे ICF coach is for how many days. C schedule का ड्यूरेशन पीरियोडिसिटी पूछा है, तो सी शेड्यूल का ड्यूरेशन कितना होता है, यहीं पर आप लोग का क्वेश्चन है। तो ये हो जाएगा आप लोग का सी शेड्यूल जो है ये 5 डेज हो जाएगा। ये है 5 डेज जो होता है सी शेड्यूल के लिए। ये पेंटिंग का है, पेंटिंग का सी शेड्यूल 5 डेज। और आप लोग का ए शेड्यूल अगर पूछ रहा है तो ए शेड्यूल आप लोग का 9 दिन के लिए होता है। पीरियोडिसिटी इसका है 9 डेज, 9 डेज का शेड्यूल रहता है ए शेड्यूल, और सी शेड्यूल रहता है 5 दिन के लिए। Which type of roller bearing use in L H B coach. L H B coach में आप लोग का cartridge taper roller bearing use होता है एल एच बी कोच के लिए। ऑप्शन सी के साथ चलिए। इसी आप लोग जैसे कि एल एच बी और आप लोग का गुड्स वागन में, वागन में हो जाएगा आप लोग का सी टी आर बी। इसी हिसाब से आप लोग का आई सी एफ कोच में spherical roller bearing S R B और आप लोग का यूआरसी ट्रॉली के लिए ये भी क्वेश्चन आता है, यूआरसी बॉय के लिए ये हो जाएगा सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग।
तो ये सब डाटा आप लोग याद रखिए। Full form of Fiat is, जो Fiat bogie L H B coach में यूज होता है, इसका फुल फॉर्म पूछा है, जो कि आप लोग का फियाट बोगी का जो फुल फॉर्म होता है ये आप लोग का fabric Italiana, fabric Italiana di Automobile, automobile Torino, यही आप लोग का फियाट बोगी का फुल फॉर्म है जो कि एल एच बी कोच में लगता है। Fabric Italiana di automobile Torino यही फुल फॉर्म है। तो ऐसा ऑप्शन देखिए यहीं पर कहाँ, कहाँ पर है आप लोग देखिए। तो ये ऑप्शन ए में देखिए, ऑप्शन ए के साथ चलिए। नेक्स्ट चलते हैं, the full form of BP. BP का फुल फॉर्म ब्रेक पाइप होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए, एस ए एफ पी का feed pipe. Flexi coil secondary spring are present in, ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है फ्लेक्सी कॉयल जो सेकेंडरी स्प्रिंग में ये कौन सो आप लोग का बोगी में यूज होता है। तो फ्लेक्सी कॉयल स्प्रिंग आप लोग का एल एच बी बोगी में भी यूज हो रहा है, आई सी एफ बोगी में भी यूज हो रहा है। तो ऑप्शन आप लोग सी के साथ चलिए। The colour of feed pipe in coaching train, coaching train में फीड पाइप का कलर पूछ रहे हैं जो कि सफ़ेद होता है। ऑप्शन डी के साथ चलिए, ऐसे बी पी का आप लोग का ग्रीन कलर हो जाएगा। Full form of FIBA, FIBA का फुल फॉर्म क्या होता है? Failure indication cum brake application, failure indication cum brake application, ये आप लोग का ऑप्शन देखिए ए में है। तो जैसे कि आप लोग का एक एल एच बी कोच में जो फीबा डिवाइस होता है, फीबा डिवाइस या आप लोग का फीबा पैनल, ये आप लोग का दो के संख्या में रहेगा। उसी हिसाब से जो इंडिकेटर रहेगा, इंडिकेटर दो दो करके चार इंडिकेटर रहेगा, ये भी याद रखिए। फीबा इंडिकेटर चार के संख्या में और फीबा डिवाइस या फीबा पैनल दो के संख्या में पर कोच में प्रोवाइड किया जाता है। Full name of P E A V, P E A V का फुल फॉर्म पूछ रहे हैं, पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व होता है, पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व जो कि ऑप्शन सी में है। तो पी ई ए वी इसका आप लोग का जो चोक होल डाया होगा आई सी एफ कोच के लिए ये एट एम एम का होता है। उसी हिसाब से ये आप लोग का एल एच बी कोच के लिए ये भी याद रखें नाइनटीन एम एम का चोक होल डाया रहेगा।
The colour code of helical coil spring in ICF bogie. ICF bogie में ये कलर कोड पूछ रहे हैं, जैसे कि यहीं पर आप लोग का ए बी सी ये होता है, वाई बी जी, ये दोनों को याद रखिए। येलो, ब्लू और ऑक्सफोर्ड ब्लू और ग्रीन होता है। तो यहीं पर देखिए ऐसा ऑप्शन देखिए कहाँ पर है, येलो ब्लू ग्रीन ऑप्शन देखिए कहाँ पर है। तो यहीं पर देखिए जैसे कि ऑप्शन में आप लोग का है नहीं, तो ऑप्शन डी के साथ चलिए, ये हो जाएगा आप लोग का येलो ब्लू और हो जाएगा green. What is the diameter of maximum worn wheel of L H B coach. L H B coach का ओन व्हील प्रोफाइल पूछ रहा है, तो यहीं पर आप लोग का जैसे कि एल एच बी कोच के लिए नया में आप लोग का न्यू कंडीशन में नौ सौ पंद्रह एम एम और आप लोग का जो कंडमिंग है ये eight fifty five M M है, जो कि ये पुराना क्वेश्चन है, उसी हिसाब से नौ सौ पैंतालीस एम एम उसी टाइम करेक्ट हुआ होगा, लेकिन आज के कंडीशन में ये आप लोग का चेंज हो गया है। तो आप लोग यहीं पर लेटेस्ट क्वेश्चन के अनुसार अगर ऑप्शन में नहीं है तो नोन पर आप लोग चल सकते हैं, none of these. Colour code of primary outer and primary inner spring of L H B A C two tier, यहीं पर आप लोग का कलर कोड पूछ रहा है, primary outer and primary inner spring के लिए पूछ रहा है। प्राइमरी आउटर और प्राइमरी इनर स्प्रिंग के लिए आप लोग का एल एच बी कोच का ए सी टू टायर कोच के लिए पूछ रहा है। तो यहीं पर आप लोग का जो होगा ये ग्रीन हो जाएगा, इसका आप लोग का ऑप्शन सी के साथ चलिए। तो इसके बारे में भी थोड़ा डाटा देख लीजिए, हम लोग देखेंगे प्राइमरी, प्राइमरी देखेंगे आप लोग का आउटर, आउटर स्प्रिंग के लिए देखेंगे, यहीं पर आप लोग का except power car, primary outer spring का हम लोग देखेंगे एक्सेप्ट पावर कार को छोड़ के, L W R R M को छोड़ के, ये हो जाएगा ग्रीन। ये है प्राइमरी आउटर है, प्राइमरी आउटर है एक्सेप्ट आप लोग का पावर कार को छोड़ के। इसी हिसाब से आप लोग का प्राइमरी आउटर स्प्रिंग का देखेंगे, ये पावर कार के लिए देखेंगे, पावर कार के लिए जो कि आप लोग का येलो होगा, इसको नोट डाउन कर लीजिए। Primary outer spring power car को छोड़ के ग्रीन होगा बाकी का, और आप लोग को पावर कार के लिए खास करके येलो होगा, ये आउटर के लिए। इसी हिसाब से आप लोग का प्राइमरी इनर स्प्रिंग के लिए देख सकते हैं, प्राइमरी इनर स्प्रिंग प्राइमरी इनर स्प्रिंग देखेंगे वो भी आप लोग का except power car, power car को छोड़ के, तो ये भी आप लोग का ग्रीन हो जाएगा। इसी हिसाब से हम लोग प्राइमरी इनर स्प्रिंग देखेंगे आप लोग का पावर कार के लिए, जनरेटर कार के लिए देखेंगे, जो कि आप लोग का येलो होगा। तो जैसे कि क्वेश्चन के तौर पर एसी टू टायर का देख रहे हैं, तो एसी टू टायर का इनर हो या आउटर हो, दोनों ही आप लोग का ग्रीन कलर हो रहा है। ये सब डाटा को आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। ऑप्शन सी के साथ चलिए। What is the periodicity for the IOH of ICF coach. ICF coach का पीरियोडिसिटी पूछ रहे हैं आप लोग का आईओएच के लिए, इंटरमीडिएट ओवरऑलिंग के लिए, जो कि नाइन मंथ होता है, ये आप लोग का nine month plus thirty days होता है। उसी हिसाब से आप लोग को A schedule, B schedule, IOH, POH का पूरा डाटा आप लोग को याद रहना चाहिए। Capacity of air reservoir of ICF coach, ICF coach का ऑक्सिलरी रिजर्वर का कैपेसिटी पूछ रहा है। देखते हैं ऑप्शन में, जैसे कि ऑप्शन में देख रहे हैं आप लोग का है नहीं तो नॉन ऑफ this हो जाएगा। आप लोग का एयर कैपेसिटी आईसीएफ कोच के लिए ये होता है 200 लीटर। एंटी रोल बार, देखिए एंटी रोल बार का यहीं पर फंक्शन पूछ रहे हैं, तो एंटी रोल बार का फंक्शन यही होता है, it resist the rolling motion of a coach. Anti roll bar resist the rolling motion of a coach. तो ऐसा ऑप्शन देखिए आप लोग का कहाँ पर है, ऑप्शन ए पर है। Sub schedule three, sub schedule three पूछ रहे हैं एल एच बी कोच के लिए। आप लोग का एस एस थ्री कब होता है पूछ रहे हैं, तो एस एस थ्री कब होता है, ये आप लोग का छः साल या ट्वेंटी फोर लाख किलोमीटर जो भी पहले होगा, which ever are earlier, जो भी पहले होगा उसी हिसाब से होता है। तो एटी थ्री का आप लोग ए के साथ आप लोग चलिए, जैसे कि आप लोग इसके बारे में थोड़ा डाटा देख लीजिए। जैसे कि आप लोग का S S one L H B coach के लिए जो S S one sub schedule one होगा वन पॉइंट फाइव ईयर, या इसको एटीन मंथ बोलिए, या छः लाख किलोमीटर जो भी आप लोग का पहले होगा। एस एस टू ये डबल कर दीजिए, तीन साल ये डबल कर दीजिए, या छत्तीस महीना थर्टी सिक्स मंथ या बारह लाख किलोमीटर। उसी हिसाब से एस एस थ्री जो है सब डबल डबल होके जाएगा, छः साल या बहत्तर मंथ या आप लोग का ट्वेंटी फोर लाख किलोमीटर जो भी पहले होगा। ये सब डाटा एकदम मुंह मुंह में आप लोग का याद रहना चाहिए।
Maximum height from rail level of CBC of a coach under its TR condition. ये देखिए खाली कंडीशन में आप लोग का मैक्सिमम हाइट पूछा है रेल लेवल से सीबीसी का आप लोग का कोचिंग के लिए, जो कि आप लोग का ग्यारह सौ पाँच एम एम है। और आप लोग का मिनिमम जहाँ पर आ जाएगा लोडिंग कंडीशन में ये हज़ार तीस एम एम होता है। ये दोनों डाटा आप लोग याद रखिए। The full name of the P H D, P H D देखिए पी एच डी का फुल नेम पूछे तो ये हो जाएगा passenger emergency alarm signal device, passenger emergency alarm signal device. देखिए ऐसा ऑप्शन आप लोग का कहाँ पर है, वो ऑप्शन में आप लोग को चलना पड़ेगा। तो यहीं पर ऑप्शन ये देखिए passenger emergency alarm signal device option B में है। तो इसका आप लोग का दूसरा नेम ये पायलट वाल्व भी होता है, ये भी याद रखिए पायलट वाल्व, ये भी क्वेश्चन में आता है। The other name of P H D is pilot valve और the other name of pilot valve is P H D, दोनों ही आता है। Number of air dampers in L H B coach, L H B coach में चार के संख्या में एयर डैम्पर रहेगा, टू पर बॉगी, एक बॉगी में आप लोग का दो दो रहेगा और फोर पर कोच हो जाएगा air damper. Phonic wheel is, देखिए फोनिक व्हील यहीं पर आप लोग का क्वेश्चन है कहाँ पर इंस्टॉल रहता है, कहाँ पर ये फिट रहता है फोनिक व्हील। तो फोनिक व्हील आप लोग का install on one end of each axle of L H B bogie. तो यहीं पर हर एक एक्सल का एक एंड में आप लोग का फोनिक व्हील इंस्टॉल रहता है। तो ऑप्शन बी के साथ चलिए, तो एक आप लोग का कोच में चार के संख्या में फोनिक व्हील रहेगा, ये भी याद रखिए। ऑप्शन बी के साथ चलिए। The difference between the alignment deviation of the two new outer spring of a L H B coach. यहीं पर देखिए आप लोग का अलाइनमेंट डेविएशन पूछ रहे हैं, ये भी नया कंडीशन में आउटर स्प्रिंग के लिए पूछ रहे हैं। नया कंडीशन में आउटर स्प्रिंग के लिए आप लोग का स्प्रिंग डेविएशन डिफरेंस पूछ रहा है, डिफरेंस बिटवीन अलाइनमेंट डेविएशन पूछ रहे हैं, जो कि नया कंडीशन में दो आउटर स्प्रिंग के लिए पूछ रहे हैं। तो ये कितना से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो 88 का देखिए यहीं पर हो जाएगा कि ये आप लोग का चार एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन देखिए कहाँ पर है आप लोग का ऑप्शन ये देखिए बी में है। तो इसके बारे में भी देखिए डाटा देख सकते हैं। तो आप लोग का नया कंडीशन के लिए न्यू स्प्रिंग के लिए जो आप लोग का अलाइनमेंट डेविएशन है न्यू स्प्रिंग, न्यू स्प्रिंग का केस में आप लोग का आउटर स्प्रिंग के लिए आउटर स्प्रिंग के लिए ये डेविएशन फोर एम एम से आप लोग का ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसी हिसाब से इनर स्प्रिंग के लिए एट एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये नया स्प्रिंग का केस में अगर स्प्रिंग पुराना हो गया, ओल्ड स्प्रिंग अगर हो गया, पुराना स्प्रिंग हो गया, ओल्ड स्प्रिंग, तो ये केस में आप लोग का जो डेविएशन है आउटर स्प्रिंग के लिए, आउटर के लिए एट एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और इनर के लिए, इनर के लिए यहीं पर not to be consider, not to be consider, इसको कंसिडर में लिया नहीं जाएगा, इसमें आप लोग का डेविएशन चलेगा नहीं। Brake pipe accelerator valves provided rapid venting of the brake pipe. ये देखिए आप लोग का ब्रेक एक्सीलेटर जो एल एच बी कोच में, पर एल एच बी कोच में एक के संख्या में ब्रेक एक्सीलेटर है, तो ये आप लोग का रैपिड बहुत तेज़ी से आप लोग का प्रेशर वेंट कर देता है, बाहर निकल जाता है। कौन सा कंडीशन में? जब आप लोग का रैक में ट्रेन में इमरजेंसी ब्रेक एप्लीकेशन होगा उसी कंडीशन में। तो ऐसा ऑप्शन देखिए, ऑप्शन सी में है only during emergency brake application, option C के साथ चलिए। The Fiat bogie is fitted with, Fiat bogie में देखिए किसके साथ फिट है पूछ रहे हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा आप लोग का फियाट बोगी जो फिट होता है, the Fiat bogie is fitted with, ये हो जाएगा आप लोग का pneumatic disc brake system, option B के साथ चलिए। What do you mean by C D T S? तो सी डी टी एस का यहीं पर पूर्ण रूप पूछा है, जो कि कंट्रोल डिस्चार्ज टॉयलेट सिस्टम होता है। कंट्रोल डिस्चार्ज टॉयलेट सिस्टम 91 का बी के साथ चलिए। तो आप लोग का जो सी डी टी एस जो सिस्टम है अभी तो लगभग आप लोग का उठ गया है सी डी टी एस, जो कि कंट्रोल डिस्चार्ज टॉयलेट सिस्टम था, जो कि आप लोग का इलेक्ट्रोन्यूमेटिक सिस्टम था, इलेक्ट्रोन्यूमेटिक सिस्टम, इसमें इलेक्ट्रिक और आप लोग का एयर प्रेशर एयर ब्रेक का यूज होता था, जो कि आप लोग का जब भी आप लोग का ट्रेन का स्पीड, ट्रेन का स्पीड थर्टी के एम पी एच से ऊपर होता था, thirty K M P H above, above thirty K M P H होने से इसका पोर्ट टू ओपनिंग होता था और वेस्ट मटेरियल आप लोग का जो गंदगी है, जो भी आप लोग वेस्ट मटेरियल है वो आप लोग का प्लेटफॉर्म प्रेमेजेस से दूर जाके आउट स्टेशन में ये गिर जाता था। इसके चलते आप लोग का जो platform area, station area clean रहता था, दुर्गंध नहीं होता था। यही चीज़ के लिए सी डी टी एस को लाया गया था।
How many brake cylinders are use in L H B type coach? Brake cylinder के संख्या पूछ रहे हैं एल एच बी कोच में आठ के संख्या में, ऑप्शन डी के साथ चलिए, जिसका कि आप लोग का डाया डायमीटर भी याद रखिए, डाया दस इंच या दो सौ पचपन एम एम का होता है, ये भी याद रखिए। Which is not recommended to coat the bearing sheets of the axle. तो आप लोग का बियरिंग सीट जो है एक्सेल में, इसमें कौन सा आप लोग का जो ऑयल से इस या कौन सा मटेरियल से इसको कोटिंग नहीं करना है, इसके ऊपर आप लोग का कोटिंग नहीं करना है, परत नहीं देना है। तो ये आप लोग का कैस्टर ऑयल ये दे सकते हैं, हैवी मिनरल ऑयल ये भी आप लोग दे सकते हैं, मोलिब्डेनम डाइसल्फाइड इसको भी दे सकते हैं, लेकिन व्हाइट लीड को आप लोग दे नहीं सकते, इसका कोटिंग नहीं हो सकता है। आप लोग का बियरिंग सीट एक्सेल का इसी में इसका कोटिंग नहीं देना है। ऑप्शन आप लोग डी के साथ चलिए। Lead compounds may be detrimental to lubricating grease by acting as. यहीं पर देखिए जो लीड कंपाउंड होता है ये पूछ रहा है कि may be detrimental to lubricating grease by acting as. तो यहीं पर आप लोग का सीसा यौगिक के किस रूप में कार्य करके चिकनाई वाले ग्रीस के लिए हानिकारक होता है। तो ये देखिए आप लोग का जो लीड कंपाउंड अगर जो हानिकारक करेगा, जिस जिसको कि लुब्रिकेटिंग करेंगे ग्रीस के माध्यम से, तो ये क्या हो जाएगा, ये आप लोग का लीड कंपाउंड, ये आप लोग का act as catalyst, oxidation catalyst के ऊपर ऑक्सीजन उत्प्रेरक के हिसाब से ये काम करेगा। तो ऑप्शन आप लोग ये देखिए बी के साथ चलिए। तो जैसे कि आप लोग जो कैटालिस्ट होता है, कैटालिस्ट क्या करता है, कोई भी केमिकल रिएक्शन को ये क्या करता है, स्पीड कर देता है, इसको तीव्रता ला देता है, शीघ्र कर, करवा देता है। यही आप लोग का कैटालिस्ट का काम होता है, रासायनिक प्रक्रिया को ये तीव्र कर देता है, शीघ्र कर देता है, यही पदार्थ होता है। तो लीड कंपाउंड को हम लोग जो लीड कंपाउंड क्या करेगा, ये आप लोग का जो लुब्रिकेटिंग ग्रीस मटेरियल है ये ऑक्सीडे ऑक्सीडेशन कैटालिस्ट के रूप में ये इसको काम करवा देगा। इसीलिए आप लोग ऑप्शन बी के साथ चलिए। Which of the following are recommended for bearing storage? Bearing storage के लिए रिकमेंडेशन यहाँ पर दिया है, निम्नलिखित में से कौन वहन भंडारण के लिए अनुशासित है। तो आप लोग का जो बियरिंग को स्टोरेज करके रखेंगे इसके लिए सही प्रोसीजर क्या है, यहीं पर यही क्वेश्चन है।
तो यहीं पर देखिए आप लोग का अनमाउंट और new roller bearing and components parts must be store in a area that is clean, well protected from moisture और रेन। जब भी हम लोग आप लोग का रोलर बियरिंग या इसका कंपोनेंट्स पार्ट्स को स्टोर करेंगे तो वैसे एरिया में स्टोर करेंगे जहाँ पूरा क्लीन होना चाहिए, यहाँ मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, बारिश का बूंदा बारिश यहीं पर नहीं गिरना चाहिए, वैसे एरिया में रखेंगे। तो ऑप्शन ए के साथ चलिए, पहला ऑप्शन ही आप लोग का सही हो जाएगा। The difference between the alignment deviation of two serviceable outer spring of L H B bogie. देखिए वहीं पर आप लोग का आउटर स्प्रिंग न्यू कंडीशन के लिए पूछा है, यहाँ पर आप लोग का जो स्प्रिंग का आप लोग का डेविएशन पूछा है, ये आप लोग का सर्विसेबल कंडीशन के लिए सर्विसेबल, सर्विसेबल या आप लोग का ओल्ड स्प्रिंग के लिए पूछा है, ओल्ड स्प्रिंग के लिए। तो इसमें आप लोग का आउटर स्प्रिंग के लिए पूछा है, तो आउटर स्प्रिंग के लिए जो आप लोग का डेविएशन होगा ये आप लोग का कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये आप लोग का एट एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, should not exceed eight M M. लेकिन यही आप लोग का पुराना कंडीशन में इनर स्प्रिंग के लिए इसमें डेविएशन जो है ये नॉट अलाउड, इसमें डेविएशन लिया नहीं जाएगा। तो ऐसा ऑप्शन देखिए यहीं पर कहाँ पर है कि आप लोग का जो सर्विसेबल जो स्प्रिंग रहेगा तो ये अलाइनमेंट करते हुए इसका डेविएशन कितने से ज़्यादा अलाउड नहीं होना चाहिए, ये शुड नॉट एक्सीड हो जाएगा, एट एम एम हो जाएगा। तो 96 का ऑप्शन सी के साथ चलिए। Colour coding for power car side one secondary inner spring, ये देखिए कलर कोडिंग पूछा है आप लोग का power car side one secondary inner spring के लिए पूछा है। तो यहीं पर पूछा है आप लोग का जो साइड वन और साइड टू के लिए देखेंगे, यहीं पर आप लोग का कलर कोडिंग इनर स्प्रिंग के लिए देखेंगे, इनर स्प्रिंग ये आप लोग का पावर कार के लिए, पावर कार के लिए देखेंगे। तो इसमें आप लोग का साइड वन और साइड टू के लिए देखेंगे, जैसे कि आप लोग का साइड वन पावर कार और साइड टू पावर कार, इसका कलर देखेंगे तो कलर कोडिंग देखेंगे आप लोग का सेकेंडरी इनर स्प्रिंग के लिए सेकेंडरी सेकेंडरी इनर स्प्रिंग के लिए देखेंगे तो इसमें साइड वन आप लोग का जो जनरेटर कार रहेगा इसके लिए ब्लू कलर हो जाएगा, ये हो जाएगा आप लोग का ब्लू कलर। और आप लोग का साइड टू के लिए हो जाएगा येलो कलर, ये भी आप लोग का सेकेंडरी इनर स्प्रिंग के लिए कलर कोडिंग पूछा है जनरेटर कार के लिए। साइड वन वाला जनरेटर कार के लिए ब्लू हो जाएगा और साइड टू के, साइड टू वाला आप लोग का जनरेटर का पावर कार के लिए येलो हो जाएगा। तो ऑप्शन में चलते हैं, यहीं पर आप लोग का पूछा है कि कलर कोडिंग पूछा है पावर कार के लिए, साइड वन के लिए पूछा है, वो भी सेकेंडरी इनर स्प्रिंग के लिए। तो साइड वन के लिए हम लोग क्या देखे थे, ब्लू कलर देखे थे। तो ऑप्शन में देखिए 97 का ऑप्शन ए के साथ चलिए। The centre buffer coupler used on L H B coaches, L H B coach में जो सी बी सी यूज होता है ये पूछा है, ये कौन सा टाइप का ये होता है पूछा है। तो आप लोग का जो सी बी सी यूज होता है आप लोग का एल एच बी कोच में A A R S type tight lock centre buffer buffer coupler होता है। तो यहीं पर देखिए ऑप्शन देखिए, यहीं पर ऑप्शन आप लोग का बी देखिए सही मैच हो रहा है, ये आप लोग का A A R type S type दिया है ऑप्शन बी में, तो ये हो जाएगा आप लोग का A A R S type tight lock centre buffer coupler हो जाएगा ऑप्शन बी के साथ चलिए। S S two of L H B coach, S S two पूछा है एल एच बी कोच के लिए, यहीं देखिए ऊपर में ही कोई क्वेश्चन में आप लोग का डिस्कस हुआ है, तो एस एस टू हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा तीन साल या बारह लाख किलोमीटर, जो भी पहले अर्न हुआ हो, जो भी पहले अर्लियर हुआ हो। तो ऐसा ऑप्शन देखिए डी पर है, ये sub schedule to L H B coach के लिए पीरियोडिसिटी पूछा है। What is the full form of W R A? W R A का पूर्ण रूप होता है वाटर रेजिंग अपराटस, जो कि आप लोग का ऑप्शन बी में है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी राजभाषा का क्वेश्चन है, इसको बढ़िया से देखिए, जानने का कोशिश कीजिए। तो जैसे कि आप लोग 101 नंबर क्वेश्चन में देख रहे हैं, when was the official language act 1963 pass? राजभाषा अधिनियम उन्नीस कब पारित हुआ था? 10 मई उन्नीस को। ऑप्शन बी के साथ चलिए। When did section three three of official language act take effect? राजभाषा अधिनियम की धारा तीन तीन कब प्रवृत्त हुई? तो ये आप लोग का क्या हो जाएगा, 26 जनवरी 1965। ऐसा ऑप्शन देखिए ऑप्शन सी में है।
How many languages are enlisted in the eighth schedule of the constitution? फिलहाल संविधान में आठवीं अनुसूची में कितना भाषा सम्मिलित है? तो 22। जब भी ये, जब स्टार्टिंग में ये इनिशियली, इनिशियली आप लोग का एट्थ शेड्यूल में 14 लैंग्वेज को इंक्लूड किया गया था, ये भी याद रखिए। शुरुआत दौर पर आप लोग का शुरुआत में आठवीं अनुसूची में 14 भाषा को ही शामिल किया गया था, जो कि अभी टोटल 22 भाषा इसमें सम्मिलित है। When was official language rule passed? राजभाषा नियम कब पारित हुआ? राजभाषा नियम 1976 को पारित हुआ है। In compliance of art article 344 when was official language commission formed? तो आप लोग का तीन आर्टिकल धारा जो आप लोग का 344 के अंतर्गत अनुच्छेद, सॉरी फ्रेंड्स, अनुच्छेद 344 के अनुसार राजभाषा आयोग कब नियुक्त हुआ था, कब ये गठन हुआ था? तो ये आप लोग का गठन हुआ था 1955 को। ये हुआ था आप लोग का ऑप्शन ए के साथ चलिए 1955 को 7 जून 1955। तो ये जो आप लोग का जो ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन था, इसका जो फर्स्ट चेयरमैन थे, फर्स्ट अध्यक्ष थे, वो बीजी खेर साहब थे। बीजी खेर, ये भी याद रखिए, इसका फर्स्ट चेयरमैन बीजी खेर थे। As per constitution who is the translating the statutory rules regulation and orders? संविधान के अनुसार संवैधानिक नियमों, विनियमों और आदेशों का अनुवाद कौन करता है? ये करता है आप लोग का मिनिस्ट्री ऑफ लॉ करता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए, लॉ मिनिस्ट्री करता है। How many Hindi courses are prescribed for central government employee? तो आप लोग का केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए कितने पाठ्यक्रम निर्धारित है? 3 के संख्या में है, जो कि आप लोग का जो प्रिलिमिनरी कोर्स होता है, प्रारंभिक कोर्स होता है, प्रिलिमिनरी जो कोर्स रहेगा, प्रारंभिक कोर्स रहेगा प्रबोध, उसके बाद आप लोग का रहेगा प्रवीण, और आप लोग का जो फाइनल कोर्स रहेगा, अंतिम कोर्स रहेगा, ये प्रज्ञा है।
अभी आप लोग का और एक भाषा को, आप लोग का और एक कोर्स को ऐड किया गया है जो कि आप लोग का पारंगत है, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग तीन, आप लोग का यहीं पर तीन ही आप लोग का सब्जेक्ट रखिए, पाठ्यक्रम तीन ही रखिए। Who is the chairman of Central Hindi Committee? केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री जी होते हैं। ऑप्शन डी के साथ चलिए। Who is the final, which is the final Hindi course prescribed in clerical grade of employee of central government employee? केंद्र सर-, सरकार के लिपिकीय कर्मचारी के लिए निर्धारित अंतिम पाठ्यक्रम क्या है? अंतिम पाठ्यक्रम प्रज्ञा है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। Who are the eligible to undergo training in Hindi workshop? कार्यशाला में प्रशिक्षित होने के लिए कौन योग्य हैं? यहीं पर आप लोग का all class three and gazetted staff, सभी श्रेणी क्लास थ्री के कर्मचारी और राजपत्रित अधिकारी, ये आप लोग का हिंदी वर्कशॉप में ट्रेनिंग ले सकते हैं। ऑप्शन ए के साथ चलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर आप लोग लाइक्स कीजिए, कुछ भी गलती है तो कमेंट्स कीजिए। तो ऐसे ही जानकारी आप लोग का वीडियो के लिए, डिपार्टमेंटल एग्जाम का प्रिपरेशन के लिए चैनल के साथ बने रहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। जय हिंद दोस्तों।